दोस्तों Chrome Browser तो हम सभी के फ़ोन के अंदर होता है और पर डे हम इसे यूज भी करते हैं। अगर हमें कुछ भी डाउनलोड करना हो, ब्राउजिंग करना हो तो हम Chrome Browser के अंदर ही करते हैं, क्योंकि ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा सेफ होता है। लेकिन क्या आपको पता है कि जो हम अपने फ़ोन में Chrome Browser एप्लीकेशन यूज करते हैं वो हमारे फ़ोन के बैटरी और इंटरनेट को दुगने स्पीड से कंज्यूम करता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको पर डे डेढ़ जीबी या फिर दो जीबी इंटरनेट मिलता है तो ये क्या करता है ना कि 50% जो आपका फ़ोन का Data है ना वो इसके अंदर ही कंज्यूम हो जाता है और जो आपके फ़ोन का बैटरी है वो भी बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है। तो भाई इस video में मैं आपको Chrome Browser के अंदर कुछ ऐसे हिडन सेटिंग्स के बारे में बताने वाला हूँ जिसका इस्तेमाल करके आप अपने फ़ोन के इंटरनेट को सेव कर सकते हो और बैटरी को इंक्रीज कर सकते हो। जो आपके फ़ोन का बैटरी है ना लगातार 3 दिन तक चलने वाला है सिर्फ एक बार चार्ज करने पर। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सिर्फ आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। तो चलिए उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और video को एक लाइक कर दें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हैं video को स्टार्ट। मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं Tech Shivam Soni YouTube channel. तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि Chrome Browser के कौन से वो सेटिंग्स हैं जिससे कि आप अपने फ़ोन के इंटरनेट को सेव कर सकते हो और बैटरी बैकअप को इंक्रीज कर सकते हो, ताकि जो आपके फ़ोन का इंटरनेट है वो जल्दी ख़त्म ना हो और जो आपके फ़ोन का बैटरी है वो लगातार 3 दिन तक चले। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के अंदर Chrome Browser को ओपन करना है, ठीक है। ओपन करने के बाद ऊपर में आपको एक एरो दिखेगा, यहाँ पर आप देख सकते हो। डायरेक्टली आपको इस एरो पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम है सेटिंग्स। यहाँ पर आप देख सकते हो, डायरेक्टली आपको सेटिंग्स के अंदर आ जाना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर सेकेंड नंबर पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम है सिंक। यहाँ पर आप देख सकते हो, डायरेक्टली आपको सिंक के अंदर आ जाना है। और ये क्या होता है ना कि हम सभी के फ़ोन के अंदर ऑन रहता है, लेकिन ये कैसे काम करता है सबसे पहले मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। जैसे कि आप अपने फ़ोन में Chrome Browser यूज कर रहे हो तब तो ये सिंक होता है, लेकिन अगर आप अपने फ़ोन में Chrome Browser यूज नहीं कर रहे हो फिर भी ये आपके फ़ोन के बैकग्राउंड में सिंक होता है। और इस वजह से क्या होता है कि जो आपके फ़ोन का इंटरनेट है ना वो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है, क्योंकि ये बैकग्राउंड में सिंक करता है। और जितना हमारे बैकग्राउंड में फ़ोन के बैकग्राउंड में सिंक होगा उतना हमारे फ़ोन का इंटरनेट भी कंज्यूम होगा और हमारे जो फ़ोन का बैटरी है वो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर इस सेटिंग्स को आपको बंद कर देना है, ठीक है। उसके बाद नीचे जितने भी सेटिंग्स है ना जो ठीक है सारे को यहाँ से अनटिक कर देना है। इससे आपके फ़ोन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन जो ये बैकग्राउंड में सिंक करता था तो वो आपके फ़ोन में बंद हो जाएगा और आपके जो फ़ोन का इंटरनेट और बैटरी है वो दोनों सेफ रहेगा, ठीक है। तो सबसे पहले इस सेटिंग्स को आपको अपने फ़ोन के अंदर करना है। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे अब सेकेंड सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, डायरेक्टली आपको बैक चले आना है, आपको सेटिंग्स के अंदर आ जाना है, ठीक है।
यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम है नोटिफिकेशन। यहाँ पर आप देख सकते हो डायरेक्टली आपको नोटिफिकेशन के अंदर आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर आपने अक्सर एक चीज नोटिस किया होगा कि अगर आप अपने फ़ोन को रात में यूज कर रहे हो और चलाते चलाते सो गए, ठीक है, और सुबह उठकर देखते हो तो Chrome Browser के बहुत सारे नोटिफिकेशन आते हैं जो कि बेकार में आते हैं, फालतू में आते हैं, और वो क्या करते हैं ना कि आपके फ़ोन के internet को कंज्यूम करते हैं और आपके जो फ़ोन का battery है वो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है। क्योंकि जितना हमारे फ़ोन के अंदर नोटिफिकेशन आता है ना, वो हमारे फ़ोन के battery को दुगने स्पीड से ड्रेन करता है और बहुत जल्दी हमारे फ़ोन का battery भी ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको इस settings को बंद कर देना है, ठीक है। बंद करने के बाद क्या होगा कि जो Chrome Browser के अंदर बेकार में नोटिफिकेशन आते हैं, क्योंकि Chrome Browser के नोटिफिकेशन से हमें कोई भी काम नहीं रहता है और बेकार में जो नोटिफिकेशन आते हैं ना वो सारा बंद हो जाएगा और आपके जो फ़ोन का battery और internet है दोनों सेफ रहेगा, ठीक है। तो ये settings आप अपने फ़ोन में जरूर बंद कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे अब थर्ड settings के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, डायरेक्टली आपको बैक चले आना है, ठीक है। आपको settings के अंदर आ जाना है। यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम है थीम। यहाँ पर आप देख सकते हो डायरेक्टली आपको थीम के अंदर आ जाना है, ठीक है। और ये क्या होता है ना कि हम सभी के फ़ोन के अंदर सिस्टम डिफॉल्ट पे सेट होता है, जिससे क्या होता है ना कि आप अपने फ़ोन में कहीं भी Chrome Browser ओपन करते हो और जो व्हाइट लाइट जलता है ना, देख सकते हैं यहाँ पर जो व्हाइट लाइट जल रहा है वो इस वजह से जलता है। और ये क्या करता है कि हमारे फ़ोन के battery को दुगने स्पीड से ख़त्म करता है। अगर आपके फ़ोन में 100% battery है और अगर अगर आप 5 मिनट या 10 मिनट अपने फ़ोन को यूज कर लो, Chrome Browser को यूज कर लो, तो वो क्या करता है ना कि आपका 20% 25% जो battery है वो कंज्यूम हो जाता है, वो सिर्फ व्हाइट लाइट की वजह से। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको इसे डार्क कर देना है, ठीक है। इससे आपके फ़ोन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन जो यहाँ पर व्हाइट लाइट जलता था ना आपके Chrome Browser के अंदर, वो सारा ब्लैक हो जाएगा और आपके जो फ़ोन का Battery Backup है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। जितने भी settings है वो सारे settings रहेंगे, लेकिन जो व्हाइट लाइट जला था वो सारा ब्लैक हो जाएगा। तो आपको ये settings अपने फ़ोन के अंदर जरूर करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे अब थर्ड settings के बारे में। तो उसके लिए क्या करना है आपको, आपको अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पे आ जाना है और जो आपके फ़ोन में Chrome Browser एप्लीकेशन है ना, डायरेक्टली आपको उस पर होल्ड करना है, ठीक है। होल्ड करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको ऐप इन्फो के नाम से। यहाँ पर आप देख सकते हो डायरेक्टली आपको ऐप इन्फो के अंदर आ जाना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको सेकेंड नंबर पर एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम है Data यूजेज। यहाँ पर आप देख सकते हो डायरेक्टली आपको Data यूजेज के अंदर आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो नीचे में एक बैकग्राउंड Data नाम से ऑप्शन मिलेगा आपको। और ये क्या होता है ना कि हम सभी के फ़ोन के अंदर ऑन रहता है और इस वजह से क्या होता है कि जो आपके फ़ोन का internet है वो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है, क्योंकि ये बैकग्राउंड में हमारे Data को कंज्यूम करता है। और यहाँ पर आप साफ-साफ देख सकते हो यहाँ पर बैकग्राउंड Data 82.2 MB, यानी कि 82 MB जो मेरे फ़ोन का बिरासी एम बी है वो बैकग्राउंड में Data कंज्यूम हुआ है। और इसी तरीके से सारे एप्लीकेशन के अंदर होता है। और इस वजह से क्या होता है कि जो आपके फ़ोन का Internet Data है ना, वो बैकग्राउंड में ही ख़त्म हो जाता है और आपको पता भी नहीं चलता है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर इस settings को बंद कर देना है, ठीक है। इससे आपके फ़ोन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन जो बैकग्राउंड में Data ये कंज्यूम करता था Chrome Browser, वो यहाँ पर बंद हो जाएगा और आपके जो फ़ोन का internet है वो काफ़ी ज़्यादा सेफ रहेगा और जल्दी आपके जो फ़ोन का internet है ना वो ख़त्म नहीं होगा। क्योंकि बहुत लोगों का प्रॉब्लम है कि भाई मैं अपने फ़ोन में ज़्यादा internet यूज नहीं करता हूँ, फिर भी मेरे फ़ोन का जो internet है वो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है। और वो क्या होता है ना कि बैकग्राउंड Data की वजह से ख़त्म होता है। तो आपको अपने फ़ोन के अंदर बैकग्राउंड Data को यहाँ से बंद कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे अब मोस्ट इंपॉर्टेंट settings के बारे में, फिफ्थ settings के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, डायरेक्टली आपको बैक चले आना है, आपको ऐप इन्फो के अंदर आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम है बैटरी सेवर। यहाँ पर आप देख सकते हो, डायरेक्टली आपको इसके अंदर आ जाना है, ठीक है। और ये क्या होता है ना कि हम सभी के फ़ोन के अंदर नो रिस्ट्रिक्शन पे सेट होता है, जिससे क्या होता है ना कि जो आपके फ़ोन का बैटरी है ना वो बहुत जल्दी ख़त्म होता है, क्योंकि ये आपके फ़ोन के बैटरी को सेव नहीं करता है। आप अपने फ़ोन में Chrome Browser यूज करो या ना करो, फिर भी ये बैकग्राउंड में आपके फ़ोन के बैटरी को कंज्यूम करते रहता है। और उस वजह से क्या होता है कि जो आपके फ़ोन का बैटरी है वो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको जो बैटरी सेवर रिकमेंडेड का ऑप्शन है ना, इस पर आपको सेट करना है, ठीक है। इसके बाद क्या होगा ना कि अगर आप अपने फ़ोन में Chrome Browser को यूज कर रहे हो तब तो आपके फ़ोन का बैटरी सेव रहेगा, लेकिन अगर आप अपने फ़ोन में बैटरी को, अ, Chrome Browser को यूज नहीं करोगे तो आपके बैकग्राउंड में ये बैटरी को कंज्यूम नहीं करेगा। उससे क्या होगा कि जो आपके फ़ोन का बैटरी है वो बहुत ज़्यादा सेफ रहेगा और आपके फ़ोन का बैटरी लंबे समय तक चलेगा। तो यही पांच settings आपको अपने Chrome Browser के अंदर करना है। उसके बाद जो आपके फ़ोन का Internet Data है वो जल्दी खत्म होने का नाम नहीं लेगा और आपके जो फ़ोन का बैटरी बैकअप है वो लगातार तीन दिन तक चलेगा। एक बार चार्ज करोगे अपने फ़ोन को तो तीन दिन तक बैटरी चलेगा। तो यही पांच settings आपको अपने Chrome Browser के अंदर करना है, ठीक है। तो ये settings आपको कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। I hope कि आपके लिए video बहुत ज़्यादा useful साबित हो, तो video को लाइक कर दें, सभी दोस्तों के पास शेयर कर दें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट video में।